जय हिंद, AK Learners Hub में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग चलते हैं अध्याय तीन में, जिसमें अनुवांशिक एवं वातावरण का प्रभाव पढ़ना, influence of heredity and environment. इससे एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन रहता ही है CTET में। तो अनुवांशिक के बारे में जानते हैं। तो अनुवांशिक का अर्थ क्या है? तो अनुवांशिक मतलब क्या होता है? तो ये क्या होता है, एक गुण होता है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना या स्थानांतरण होना ही अनुवांशिक कहलाता है। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरण होना ही अनुवांशिक या वंशक्रम या वंशानुक्रम कहलाता है, जिसको HEREDITY कहा जाता है। अनुवांशिकता के माध्यम से क्या होता है, शरीर, मानसिक, सामाजिक गुणों का स्थानांतरण होता है, जो कि बालकों में होता है। माता पिता वाला जो गुण होता है वो बालकों में आ जाता है। तो जेम्स ड्रेवर के अनुसार क्या, जेम्स ड्रेवर ने अनुवांशिकता के बारे में क्या कहा? तो इसने बोला कि शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का माता पिता के से संतानों में हस्तांतरण होना ही अनुवांशिक कहलाता है। तो जेम्स ड्रेवर के अनुसार क्या कहा गया है, शारीरिक और मानसिक विशेषताओं का माता पिता से संतानों में चला जाना ही अनुवांशिक कहलाता है। उसके बाद है एच पेटसन एवं वुड्सवर्थ के अनुसार क्या कहा गया है अनुवांशिकता के बारे में? तो व्यक्ति अपने माता पिता के माध्यम से पूर्वजों की जो विशेषताएं प्राप्त करते हैं उन्हें वंशानुक्रम कहते हैं। मतलब जेम्स ड्रेवर और एच एम पेटसन और वुड्सवर्थ के अनुसार अलग अलग है अनुवांशिकता का अर्थ। तो व्यक्ति अपने माता पिता के माध्यम से पूर्वजों को जो विशेषता प्राप्त करता हुआ वंशानुक्रम कहलाता है। तो किसके द्वारा? वुड्सवर्थ के द्वारा। तो इसमें क्वेश्चन आते रहता है, इसमें का अर्थ के बारे में जानकारी रखिए। उसके बाद है अनुवांशिकता का प्रभाव। तो अनुवांशिकता का प्रभाव, इफेक्ट ऑफ HEREDITY, विभिन्न लक्षणों जैसे कि शारीरिक, बुद्धिक, चरित्र पर अलग अलग पड़ता है। अनुवांशिकता का प्रभाव जो कि शरीर पर अलग अलग पड़ता है, शरीर पर हो गया, बुद्धि पर, चरित्र पर अलग अलग अनुवांशिक का प्रभाव पड़ता है। शारीरिक लक्षणों पर वह जो प्रभाव होता है उसमें बालक के रंग, रूप, आकार, शारीरिक गठन, ऊंचाई इत्यादि का निर्धारण उनके अनुवांशिक गुणों को महत्वपूर्ण योगदान होता है। अधिकांशतः जुड़वा भाई दो युग्मज होते हैं जो कि दो पृथक युग्मों जाइगोट से विकसित होते हैं। यहाँ भाइयों जैसे जुड़वा भाई और बहनों की तरह मिलते जुलते होते हैं, परंतु अनेक प्रकार के परस्पर एक क्या होता है, एक दूसरे से भी भिन्न होते हैं। बालक के अनुवांशिक गुण उसकी वृद्धि एवं विकास को भी प्रभावित करता है। वृद्धि और विकास को भी प्रभावित कौन करता है? तो अनुवांशिक गुण। उसके बाद है शारीरिक लक्षणों की वाहक जीन प्रखर तथा प्रतिगामी दोनों प्रकार के हो सकते हैं। यह ज्ञात सत्य है कि किन्हीं विशेष रंगों के लिए पुरुष और महिला में रंगों को पहचानने की अंधता, कलर ब्लाइंडनेस, ये किन्हीं विशिष्ट रंगों की संवेदी नारी में नर से अधिक हो सकती है। एक दादी और माँ स्वयं रंग अंधता से ग्रस्त हुए बिना किसी नर शिशु को यह स्थिति स्थानांतरित कर सकती है। ऐसी स्थिति इसीलिए है क्योंकि यह विकृति प्रखर होती है, परंतु महिलाओं में यही प्रतिगामी होती है, रिसीव होता है। जीन्स, जीन्स क्या होता है? जोड़ों में होता है, पेयर्स में होता है जीन्स। यदि किसी जोड़े में दोनों जीन्स प्रखर होंगे तो क्या होगा उस व्यक्ति में? वह विशिष्ट लक्षण दिखाई देगा, जैसे रंगों का पहचानने की अंधता होगा। यदि एक जीन प्रखर हो और दूसरा प्रतिगामी हो तो उसमें क्या होगा? जो प्रखर होगा वही अस्तित्व में रहेगा। यह जीन्स के बारे में था। उसके बाद है प्रतिगामी जीन। प्रतिगामी जीन क्या होता है? यह आगे संप्रेषित होता है, मतलब आगे की ओर चला जाता है। यह अगली किसी पीढ़ी में अपने लक्षण प्रदर्शित करता है। अतः किसी भी व्यक्ति में किसी विशिष्ट लक्षण के दिखाई देने के लिए प्रखर जीन ही जिम्मेदार होता है। जो अभी लक्षण दिखाई देते हैं वे प्रदर्शित हो, जैसे आंखों का रंग आदि, उन्हें समलक्षणीय कहते हैं। प्रतिगामी जीन क्या होता है? प्रतिगामी जीन अपने लक्षण प्रदर्शित नहीं करते जब तक कि वे अपने समान अन्य जीन के साथ जोड़े नहीं बना लेते। जो अभिलक्षण अनुवांशिक रूप से प्रतिगामी जीनों के रूप में आगे संचारित हो जाता है, उसमें क्या होता है कि वह प्रदर्शित होते हैं और वे सम जीनोटाइप कहलाते हैं। उसके बाद आते हैं बुद्धि पर प्रभाव। बुद्धि पर प्रभाव में क्या होता है? बुद्धि को अधिगम मतलब लर्निंग, सीखने की योग्यता है। बुद्धि को अधिगम की योग्यता कहलाता है, जिसमें समायोजन का योग्यता, एक साथ रहने का, निर्णय लेने की क्षमता इत्यादि के रूप में परिभाषित किया गया है बुद्धि को। जिस बालक में सीखने की गति अधिक होती है उसका मानसिक विकास भी तीव्र होगा, अधिक होगा। बालक अपने परिवार, समाज, विद्यालय एवं अप, अपने आप को किसी तरह भी समायोजित कर सकता है, यह बुद्धि पर ही निर्भर करता है। वह किसी तरह भी समायोजन कर सकता है, समायोजित करता है, एक दूसरे से मिल के रह सकता है। वो क्या होता है? बुद्धि पर भी निर्भर हो सकता है। बुद्धि के बारे में गोड्स का क्या मत है? गोड्स का, गोडार्ड्स का मत है क्या है? मंद बुद्धि माता पिता की संतान मंद बुद्धि और तीव्र बुद्धि माता पिता के संतान तीव्र बुद्धि वाले होते हैं। मतलब जिसके माता पिता मंद बुद्धि होते हैं उसकी संतान मंद बुद्धि, और जिसकी माता पिता तीव्र बुद्धि के होते हैं उसका संतान भी तीव्र बुद्धि वाला होता है। उसी के साथ मानसिक क्षमता का अनुकूलन ही बालकों में संवेगात्मक क्षमता का विकास होता है। बालक में जिस प्रकार के संवेगों का जिस रूप में विकास होता है वह उसके सामाजिक, मानसिक, नैतिक, शारीरिक, भाषा संबंधी विकास को पूरी तरह प्रभावित करता है और क्षमता रखता है। यदि बालक अत्यधिक क्रोधित या भयभीत रहता है, यदि उसमें ईर्ष्या या वैमनस्य की भावना अधिक हो, तो उसके विकास की प्रक्रिया पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ना स्वाभाविक हो जाता है।
उसके बाद है संवेगात्मक रूप से जो कि असंतुलित बालक पढ़ाई में या, या अन्य गंभीर कार्यों में भी ध्यान नहीं दे पाते, फलस्वरूप उसका मानसिक विकास भी प्रभावित होता है या कम होता है या ज्यादा होता है, प्रभावित हो जाएगा। उसके बाद है चरित्र पर प्रभाव। चरित्र पर प्रभाव क्या है? इसमें क्या है, डगडेल नामक वैज्ञानिक ने अपने अनुसंधान के आधार पर यह बताया कि माता-पिता के चरित्र का प्रभाव भी उनके बच्चों पर पड़ता है। तो ये डगडेल ने क्या बताया कि जो माता-पिता का चरित्र है उसका प्रभाव भी उनके बच्चों पर भी पड़ेगा, या व्यक्ति के चरित्र पर उनके वंशानुगत कारणों का भी प्रभाव पड़ेगा, उनके वंश के अनुसार भी उनके चरित्र पर प्रभाव पड़ेगा। स्पष्ट तौर पर देखा जाता है कि बच्चे पर उनका प्रभाव पड़ना स्वाभाविक ही है। डगडेल ने 1877 में क्या हुआ, ज्यूक नामक व्यक्ति के वंशजों का अध्ययन करके यह बात सिद्ध की। डगडेल ने 1877 में क्या किया, ज्यूक नामक व्यक्ति के वंशजों को अध्ययन करके यह बात सिद्ध कर दी कि वह माता-पिता का जो प्रभाव होता है बच्चों पर भी प्रभाव पड़ता है, चरित्र का प्रभाव। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।